नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में नई infomation के साथ। साथियों, आपने अक्सर सुना होगा कि खाना खाने के बाद हमें पानी नहीं पीना चाहिए, जिससे काफ़ी बीमारियां होती है। तो आज मैं आपको बताता हूं क्या लॉजिक है खाना खाने के बाद पानी नहीं पीने का। और हमारे पास अभी अष्टांग हृदयम है जो कि ayurved का बहुत ही पवित्र ग्रंथ है। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ जलपान की विधि, यानी पानी पीने की विधि क्या रहती है। शक्ति से अधिक जल किसी को नहीं पीना चाहिए, यानी आप आवश्यकता से ज़्यादा पानी कभी भी ना पिए, खासकर जिनको मंदाग्नि रहती है, जिनकी पाचन क्रिया कमज़ोर रहती है। गुल्म, गुल्म का मतलब वायु का गोला, आज की आधुनिक भाषा में ट्यूमर बोल देते हैं। जब हमारे शरीर में वायु कुपित हो जाती है तो पित्त और कफ को लेकर के एक गांठ बना देती है, गुच्छा बना देती है, तो गुल्म उसी को बोला गया है। पांडु रोग, उदर रोग, उदर का मतलब अपना पेट के रोग जितने होते हैं, अतिसार, दस्त, अत्यधिक दस्त लगना, और रोग मतलब पाइल्स की बीमारी, ग्रहणी रोग, राजक्ष्मा, राजक्ष्मा मतलब टीबी के रोग, तथा शोथ रोग जो सूजन वाले रोग होते हैं, जिनको भी है उनको पानी थोड़ा थोड़ा पीना चाहिए, अधिक मात्रा में कभी भी नहीं पीना चाहिए, जो कि नुकसानदायक है। उसके बाद बताया कि जलपान का प्रभाव, इसमें लिखा है भोजन करते समय बीच बीच में पानी पीने वालों का शरीर सम रहता है। यानी अगर आप भोजन कर रहे हो, बीच बीच में आपको चलो जरूरत पड़ गई है पानी की, तो थोड़ा थोड़ा पानी पिएंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली, जो आसानी से पच जाएगा। वैसे तो बताया है कि भोजन को चबा चबा कर खाना चाहिए। चबा कर खाएंगे तो जो मुंह के अंदर सलाइवा बनती है वो भोजन को अच्छे से जो हमारी फूड नली होती है वो आमाशय तक पहुंचा देगी, तो पानी की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अगर चबा कर नहीं खाएंगे, जल्दीबाजी में खाएंगे तो हमारे गले में भोजन भी अटकेगा, कई बार सांस वाली नली में भी थोड़ा बहुत जो भोजन का कण है वो चला जाता है, तो जिससे खांसी आ सकती है। ठीक है, तो उसमें कहा गया है चबा चबा कर भोजन खाना चाहिए, जिससे खाना अच्छे से पाचन हो और पानी की जरूरत ना पड़े। ठीक है, उसके बाद लिखा है भोजन के अंत में जल पीने वालों का शरीर स्थूल यानी मोटा हो जाता है। देखो कितनी बढ़िया बात लिखी है, भोजन के बाद जो पानी पीते हैं उनका शरीर मोटा हो जाएगा, तो भोजन के बाद हमें पानी नहीं पीना चाहिए। और भोजन के आरंभ में जल पीने वालों का शरीर दुर्बल हो जाता है, मतलब पतला होएगा, कमजोर हो जाएगा। यानी पहले पानी पीते हैं तो शरीर कमजोर रहेगा। कमजोर क्यों रहेंगे वो भी बताया इन्होंने, बेचारे वे जब पहले पानी से ही पेट भर लेंगे तो भोजन कहाँ से कर पाएंगे, वो दुबले पतले ही होंगे। तो पानी से पेट भर जाएगा तो भोजन की जगह नहीं रहेगी, तो और भोजन हम कर नहीं पाएंगे, तो हमारा शरीर दुबला पतला रहेगा। अगर बाद में पानी पिएंगे तो मोटा हो जाएगा। तो इसमें बताया कि खाना खाने से पहले भी पानी नहीं पीना है, बाद में नहीं पीना है, तो पानी पिए कब? या तो आप खाना खाने से, भोजन करने से 48 मिनट पहले पानी पी लीजिए, या फिर 48 मिनट के बाद पानी पी लीजिए।
अगर आपको भोजन के बाद लिक्विड लेना ही कुछ तो आप छाछ लीजिए, दूध ले सकते हो, जो कि पाचन में अच्छा काम करेगी। तो इसमें पूरा पर बताया गया अष्टांग हृदय में कि पानी हमें क्यों नहीं पीना चाहिए, कैसे पीना चाहिए, किस प्रकार पीना चाहिए, तो ये सब आपको समझ गए होंगे। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। नमस्कार, जय आयुर्वेद, जय धन्वंतरी।